हेलो एवरीवन, कैसे हैं आप सब? आशा करते हैं आप सब लोग बहुत अच्छे होंगे और मैं विरद आप लोगों का selection mentor के इस ऑफिशियल यूट्यूब चैनल पर बहुत बहुत स्वागत करता हूं। तो दोस्तों, आज आप लोगों को क्या पढ़ना है यहाँ पर? आज पढ़ना है मगध महाजनपद। ये उत्तर प्रदेश लेखपाल की तैयारी के लिए मात्र पाँच सौ रुपये में ये बैच रखा गया है। <clears throat> इससे सस्ता आपको क्या बैच मिलेगा? फाइव हंड्रेड रुपीज़ जस्ट आपको पे करना है। You have to pay just five hundred rupees and you will get all the complete and complete syllabus of this important vacancy that is UP Lekhpal. So uh, इसमें किस बात की देर करनी है, फटाफट से जुड़ जाइए हमारे साथ में और ये जो नंबर हैं अपने दोस्तों को शेयर करिए, ठीक है, और उनसे कहिए कि इस नंबर पर वे हमारे साथ में नाम लिख करके, लेखपाल लिख करके भेज दें और बस फाइव हंड्रेड रुपीज़ में उनको course मिल जाएगा। तो चलिए शुरुआत करते हैं यहाँ पर। आज हमें क्या पढ़ना है? पिछले क्लास में हमने हर्यक वंश के बारे में, हर्यक वंश के बारे में और जाना था यहाँ पर, और साथ ही साथ मगध महाजनपदों के बारे में हम लोगों ने सुना था कि कौन-कौन से मगध महाजनपद थे, ठीक है। तो आज उसी के आगे कंटिन्यू करना है हम लोगों को। हर्यक वंश में हमने आप लोगों को कल जो है बिंबिसार के बारे में बताया था, बिंबिसार के बारे में। बिंबिसार के बाद मैंने आपको कल बताया अजात शत्रु के बारे में, दो लोगों के बारे में कल बताया अजात शत्रु। इसके अलावा मैंने आपको उदयन के बारे में भी बताया, उदयन, ठीक है, उदयन जिसने पाटलिपुत्र की स्थापना करी। तो इस तरीके से जो आपका हर्यक वंश था ये समाप्त हो गया। हर्यक वंश के बाद अगला जो राजवंश आते हैं वो बहुत छोटे छोटे से हैं। एक तो आता है शिशुनाग वंश। शिशुनाग वंश, शिशुनाग वंश जो था वो शिशुनाग के नाम से शुरू किया गया था। एक्चुअली जो, जो हर्यक वंश है उसका जो अंतिम शासक है, हर्यक वंश जो है उसका जो अंतिम शासक है उसका नाम है, उसका नाम है नागदशक। क्या नाम है उसका? नागदशक। तो जो नागदशक है, अंतिम शासक नागदशक जो है, उसी नागदशक की हत्या इसके सेनापति ने कर दी और इसका जो सेनापति था वो कोई और नहीं था बल्कि शिशुनाग ही था। तो शिशुनाग ने नागदशक की हत्या करी और हत्या करके अपने नाम से एक वंश चलाया, यानी राजगद्दी जो है वो प्राप्त करी। तो इसी को शिशुनाग वंश बोला गया, ठीक है। मगध पर उसने अधिकार कर लिया। शिशुनाग ने अपनी राजधानी जो है, शिशुनाग ने, शिशुनाग वंश में अगर देखा जाए तो राजधानी परिवर्तित हो गई। इसका एक बेटा था, इसके बेटे का नाम था कालाशोक। क्या नाम था इसके बेटे का? कालाशोक। कालाशोक ने राजधानी को पाटलिपुत्र से बदल दिया। पाटली, पाटलिपुत्र से राजधानी बदल करके इसने क्या कर दिया? इसने वैशाली कर दिया। इसने अपनी राजधानी क्या बनाया? वैशाली। और जब वैशाली किया तो ये कालाशोक ने ही अपने समय में सेकंड बुद्धिस्ट काउंसिल कराई, सेकंड बुद्धिस्ट काउंसिल, ठीक है। द्वितीय बौद्ध संगीति इसको बोलते हैं। क्या बोलते हैं? द्वितीय बौद्ध संगीति। तो द्वितीय बौद्ध संगीति का आयोजन जो है किसने कराया है? ये कराया है ये कालाशोक ने। और कालाशोक ने आयोजन कहाँ कराया है? कालाशोक ने इस आयोजन को वैशाली में कराया बेटा, वैशाली में, ठीक है। तो ये पॉइंट आपको यहाँ पर समझ में आ जाता है, क्लियर।
बाकी कुछ खास यहाँ पर नहीं है। इसके बाद आपको पता चलता है कि शिशुनाग वंश का जो अंतिम शासक है उसका नाम है नंदीवर्धन। इसका नाम क्या है? नंदीवर्धन। और नंदीवर्धन की हत्या करी है, नंदीवर्धन की हत्या किसने करी? आ, ये महापद्मानंद ने कर दी। किसने करी? महापद्मानंद ने। और महापद्मानंद ने अपने नाम से नंद वंश की नींव रखी, नंद वंश। तो इस तरीके से नंद वंश की शुरुआत हो जाती है। नंद वंश में केवल दो ही राजा हैं जो महत्वपूर्ण हैं। एक का नाम है महापद्मानंद जिसने स्थापना की, महापद्मानंद। और जिस इस इन्होंने क्या किया, इन्होंने स्थापना करी है नंदवंश की, नंदवंश का संस्था का स्थापक, ठीक है। इसको सर्वक्षत्रिय हंता भी कहा जाता है, सर्वक्षत्रिय, सर्वक्षत्रिय हंता, ठीक, ठीक है। इसको सर्वक्षत्रिय हंता भी कहते हैं। इसको द्वितीय परशुराम के भी नाम से जाना जाता है, द्वितीय परशुराम, ठीक है, क्योंकि परशुराम ने भी क्षत्रिय हंता का कार्य किया था, इसी प्रकार से इसको नाम दिया जाता है, ठीक है। इसके अलावा इसका एक बेटा है जो कि बहुत दुष्ट है, जिसका नाम है धनानंद, धनानंद। और धनानंद के समय में ही सिकंदर ने भारत पर आक्रमण किया। सिकंदर ने भारत पर, सिकंदर ने भारत पर आक्रमण किया। तो आपसे पूछा जाए सिकंदर ने भारत पर किस मगध के शासक के समय में आक्रमण किया है, तो वो धनानंद है, ठीक है। चंद्रगुप्त मौर्य मत बताइएगा क्योंकि चंद्रगुप्त मौर्य उस समय राजा नहीं थे, ठीक। तो धनानंद के समय में ये राजा, धनानंद के समय में इसने आक्रमण किया था। और धनानंद को पराजित किया है और पराजित करके मौर्य वंश की स्थापना करी है चंद्रगुप्त मौर्य ने। सीजीएम का मतलब हो गया चंद्रगुप्त मौर्य। तो चंद्रगुप्त मौर्य ने धनानंद को पराजित किया और मौर्य वंश की जो है उसने क्या करी, मौर्य वंश की स्थापना करी, ठीक। तो इस तरीके से ये है मौर्य वंश के शुरू होने की कहानी। तो चलिए शुरू करते हैं मौर्य वंश, शुरू कर देते हैं भैया मौर्य वंश, ठीक है। मौर्य वंश की शुरुआत कर देते हैं। अब मौर्य वंश की जब हम शुरुआत करेंगे तो हमें क्या पता चलेगा इसमें, देखिए मौर्यों की शुरुआत के समय से अगर हम पहले देखें तो सिकंदर का भारत पर आक्रमण हुआ है। तो ये ये हिस्ट्री जो है मौर्य वंश के समय मिली हुई है। नंद वंश, मौर्य वंश और बीच में एक है Sikandar, Sikandar as a foreign attacker, ठीक है। तो यहाँ पर हम लोगों को सिकंदर के बारे में भी थोड़ा सा जानना पड़ेगा, तब हम लोग मौर्य वंश के बारे में ज़्यादा अच्छे से जान पाएंगे। देखिए सिकंदर जो है, इनके पिता इनके पिता मैसेडोनिया के राजा थे। मैसेडोनिया, मैसेडोनिया को मकदूनिया के नाम से भी जाना जाता है, मकदूनिया के नाम से भी जाना जाता है। मैसेडोनिया या मकदूनिया एक ही जगह का नाम है, ठीक है। मैसेडोनिया या मकदूनिया एक ही जगह का नाम है। तो मैसेडोनिया के राजा थे ये, इनके पिता, इनके पापा जो हैं वो मैसेडोनिया के राजा थे। और इसी मैसेडोनिया के राजा ने का बेटा है ये सिकंदर, और इनका नाम जो था मैसेडोनिया के जो राजा थे यानी सिकंदर के जो पिता हैं, इनके पिता का नाम है राजा फिलिप। क्या नाम है? राजा फिलिप। ठीक, तो राजा फिलिप का ये बेटा है सिकंदर। अब देखिए, सिकंदर ने विश्व विजेता बनने का सपना देखा, विश्व विजेता, और इसी क्रम में विश्व विजेता, ठीक है, और इसी क्रम में उसने क्या किया, इसी क्रम में उसने क्या किया, आ, इसी क्रम में उसने भारत पर जो है आक्रमण कर दिया। और भारत पे आक्रमण कब हुआ है इसका? सिकंदर का भारत पर आक्रमण हुआ है 326 ईसा पूर्व में। 326 ईसा पूर्व में जब इसने भारत पर आक्रमण किया, उस समय मैंने बताया मगध का राजा कौन है, धनानंद है। धनानंद बहुत ही आताताई राजा है, और इस आताताई राजा को, इस आताताई राजा को मारने के लिए अगर देखा जाए तो इस आताताई राजा को मारने के लिए चाणक्य ने अपनी सेना तैयार करी है। चाणक्य ने जो सेना तैयार करी है उसमें जो जिसको राजा बनाने का उन्होंने सपना देखा है वो चंद्रगुप्त मौर्य है, चंद्रगुप्त मौर्य। और चंद्रगुप्त मौर्य के माध्यम से ही उन्होंने धनानंद को पराजित किया और अपने शिष्य चंद्रगुप्त मौर्य को मौर्य वंश का साम्राज्य यहाँ पर सौंपा है। हालांकि सिकंदर ने जब भारत पर आक्रमण किया तो इनसे एक बहुत ही भारत के बहुत ही वीर और बलशाली शासक ने आमना सामना किया है झेलम नदी के तट पर। झेलम नदी का तट, झेलम नदी के तट पर एक युद्ध हुआ है जिसको झेलम का युद्ध भी कहा जाता है। क्या कहा जाता है? झेलम का युद्ध, या तो इसी को वितास्ता का युद्ध भी कहा जाता है, वितास्ता का युद्ध। या यूनानी लोग इसी झेलम को या इसी वितास्ता को हाइडेस्पीज कहते थे, हाइडेस्पीज। तो इसे हाइडेस्पीज का युद्ध भी कहा जाता है। ये युद्ध सिकंदर और ये युद्ध किसके किसके बीच लड़ा गया था? सिकंदर और राजा पोरस के बीच लड़ा गया था। राजा पोरस, राजा पोरस जिनको पुरु भी कहा जाता था, ये पंजाब के राजा थे। कहाँ के राजा थे? पंजाब के राजा थे। और कहा जाता है कि सिकंदर ने पोरस को पराजित करने के बाद उसका राज्य उससे छीना, परंतु उसकी वीरता से खुश होकर के पोरस का साम्राज्य उसे वापस कर दिया, ऐसा कहा जाता है। सत्यता क्या है ये तो सब इतिहास के पन्ने में दफन है। ठीक है, उसके बाद सिकंदर ने भारत पर को विजेता को विजित करने का प्रयास किया, लेकिन वो चाणक्य और उसके शिष्य चंद्रगुप्त मौर्य की छुपी हुई चाल के पीछे वो टिक नहीं पाया और अंततः सिकंदर ने यहाँ से वापसी का रास्ता अपनाया। और सिकंदर जो है दो सौ दो सौ छब्बीस ईसी, दो सौ, सॉरी, तीन सौ छब्बीस ईसा पूर्व में ही आक्रमण करके यहाँ से वो चला गया। वापस जाते समय तीन सौ तेईस ईसा पूर्व में जब वो बेबीलोन पहुंचा, कहाँ पहुंचा? बेबीलोन। तो बेबीलोन में उसकी मृत्यु हो गई। बेबीलोन में उसकी क्या हो गई? मृत्यु हो गई। तो इस प्रकार से सिकंदर जो है भारत को जीते बगैर ही वापस लौट गया और उसकी बेबीलोन में डेथ हो गई। तो ये तो हो गया सिकंदर का इतिहास। अब यहीं से शुरू हो जाती है मौर्य वंश के शासक चंद्रगुप्त मौर्य की कहानी। यहीं से शुरू हो जाती है चंद्रगुप्त मौर्य की कहानी और यहीं से पड़ जाता है मौर्य वंश।
मौर्य वंश का संस्थापक आपसे पूछा जाए तो आप नाम बताएंगे चंद्रगुप्त मौर्य। चंद्रगुप्त मौर्य। चंद्रगुप्त मौर्य के जो गुरु हैं, गुरु हैं वो ही आचार्य चाणक्य के नाम से जाने जाते हैं। आचार्य चाणक्य का कभी कभी वास्तविक नाम पूछा जाता है, इनका वास्तविक नाम था विष्णुगुप्त, विष्णुगुप्त, ठीक है। और इनके पिता जो थे चाणक्य के, उनका नाम था चणी, इसी वजह से इनका नाम चाणक्य पड़ जाता है। तो वास्तविक नाम जो है वो विष्णुगुप्त है, ठीक है। इन्हें कौटिल्य के नाम से भी जाना जाता है, कौटिल्य। और कौटिल्य या विष्णुगुप्त जो हैं, इन्होंने एक किताब लिखी है जिसका नाम है अर्थशास्त्र। और अर्थशास्त्र को अंग्रेजी में कहते तो इकोनॉमिक्स हैं, लेकिन ये इकोनॉमिक्स नहीं है, ये पॉलिटिकल साइंस या कह सकते हैं राजनीति शास्त्र का किताब है, राजनीति शास्त्र का ग्रंथ है, ठीक है। तो ये आपको ध्यान रखना है, ये जो अर्थशास्त्र है इसमें राजनीति दी हुई है, ना कि अर्थशास्त्र की बातें करी गई हैं, ठीक है। तो ये चीज आपको ध्यान रखना है, चाणक्य की ये बहुत ही फेमस किताब है। चंद्रगुप्त मौर्य जो है ये 322 ईसा पूर्व में, 322 ईसा पूर्व में ये राजा बनता है और इसका कार्यकाल जो है वो दो सौ सत्तानवे ईसा पूर्व तक है। यानी चंद्रगुप्त मौर्य का कार्यकाल अगर देखा जाए तो 322 से शुरू होकर के तीन सौ सत्तानवे ईसा पूर्व तक रहता है। मगध के सिंहासन पे वो 25 साल की आयु में बैठा है और लगभग 42 साल की आयु में उसने मगध का सिंहासन त्याग दिया है, ठीक है। कुछ लोग इसे शूद्र वंश का कहते हैं, चंद्रगुप्त मौर्य को अलग अलग लोग अलग अलग तरीके से उसको पुकारते हैं। माना जाता है कि जब चंद्रगुप्त मौर्य, जब सिकंदर यहाँ से वापस लौट गया, तो सिकंदर जब यहाँ से वापस लौटा तो भारत के आसपास के जो इलाके सिकंदर ने जीते थे वो उसने अपने सेनापति सेल्यूकस को दिया। और कुछ समय बाद सेल्यूकस को यह पता चला कि भारत में छल कपट करके चाणक्य और उसके शिष्य चंद्रगुप्त ने हमारे महान राजा सिकंदर को खाली हाथ लौटा दिया है। और इसी चीज का बदला लेने के लिए सिकंदर ने चंद्रगुप्त मौर्य के ऊपर, चंद्रगुप्त मौर्य के ऊपर तीन सौ, तीन सौ पांच ईसा पूर्व में, तीन सौ पांच ईसा पूर्व में आक्रमण कर दिया। क्या कर दिया? आक्रमण कर दिया। और जब इसने आक्रमण किया तो चंद्रगुप्त मौर्य इसमें विजेता घोषित हुआ और विजेता होने के कारण इसने सेल्यूकस को जब हराया तो सेल्यूकस से काबुल, कांधार, हेरात और बलूचिस्तान, बलूचिस्तान, तो काबुल, कांधार, हेरात और बलूचिस्तान ये चार एरिया जो हैं वो ले लिए। इसके अलावा सेल्यूकस की बेटी हेलेना से विवाह किया और साथ ही चंद्रगुप्त मौर्य ने सेल्यूकस को 500 हाथी दान किए।
ठीक है, तो इस तरीके से ये एक पॉइंट आपको ध्यान रखना है। सेल्यूकस ने अपना एक राजदूत भी चंद्रगुप्त मौर्य के दरबार में भेजा, जिसका नाम था मेगस्थनीज। क्या नाम था? मेगस्थनीज। मेगस्थनीज ने बहुत ही फेमस किताब लिखी है जिसका नाम है इंडिका, जिसमें उसने भारत के बारे में वर्णन किया है। ठीक है, तो चंद्रगुप्त मौर्य के बारे में यहाँ तक ये पॉइंट आपको समझ में आ गए होंगे। इसके अलावा चाणक्य के निर्देशानुसार उसने अखंड भारत बनाया। सबसे पहला व्यक्ति जिसने अखंड भारत का निर्माण किया, जिसने अखंड भारत का निर्माण किया, किसके कहने पर? आचार्य चाणक्य के कहने पर। तो पहला अखंड भारत का निर्माण करने वाला शासक। ठीक है, इसके अलावा यदि अगर देखा जाए तो 42 वर्ष की अवस्था में, 42 वर्ष की अवस्था में चंद्रगुप्त मौर्य ने राज्य त्याग कर, राज्य त्याग दिया और अपने बेटे को दे दिया। और अपने बेटे किसको दिया? बिंदुसार को। अब ये देखिए बिंदुसार है, बिंबिसार नहीं है, ये बिंदुसार है। ठीक है, तो इसने अपने बेटे बिंदुसार को दे दिया। और ये घटना कब घटित हुई है? दो सौ अट्ठानवे ईसा पूर्व में, दो सौ अट्ठानवे ईसा पूर्व में। इसी समय चंद्रगुप्त मौर्य जो है अपने जैन गुरु, अपने जैन गुरु भद्रबाहु, भद्रबाहु के साथ कर्नाटक चला गया। और कर्नाटक में जगह है जिसका नाम है श्रवण, श्रवण बेल गोला। क्या नाम है? श्रवण बेल गोला। और इसी कारण कर्नाटक जब चला गया, श्रवण बेल गोला चला गया, तो वहां पर उसने सिलक्षणा करते हुए, सिलक्षणा करते हुए, सिलक्षणा करते हुए मतलब उपवास करते हुए, उपवास, ये जैन परंपरा में एक विशेष परंपरा है, तो उपवास करते हुए शरीर त्यागा, शरीर त्यागा, यानी स्वयं जो है अपनी मृत्यु को उन्होंने जो है वो आह्वान किया। इस तरीके से दो सौ सत्तानवे ईसा पूर्व में, दो सौ सत्तानवे ईसा पूर्व में चंद्रगुप्त मौर्य की, चंद्रगुप्त मौर्य की मृत्यु हो गई। ठीक है, मृत्यु हुई। तो ये था चंद्रगुप्त मौर्य का इतिहास। इसके आगे अब हम लोग बिंदुसार के बारे में जानेंगे, लेकिन इस सेशन में नहीं, अगले सेशन में जानेंगे। और आशा करते हैं कि आपको ये सेशन बहुत पसंद आया होगा। और अगर आपको ये सेशन पसंद आया है तो भाई अपने आप दूसरे दोस्तों को भी शेयर बोल सकते हैं, बात बोल सकते हैं कि आ, वो लोग भी जो है इसको ज्वाइन करें। जस्ट इन 500 रुपीज़ जो है ये बहुत ही बड़ा अमाउंट नहीं है, I think it's not a big amount, anyone can easily avail this facility. So उनको मोटिवेट करिए और बोलिए कि वे भी पढ़ने के लिए आएँ। धन्यवाद।